रादे रादे नमस्कार अपने चनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं मित्रों आज हम दिखाएंगे देखिए पीछे हमारे यहां पर क्या हो रहा है किसान लोग क्या कर रहे हैं वो हम आपको दिखाते हैं दीरे दीरे चलते हैं और दिखाते हैं कि आगे यहां पर किसान तो दीरे-दीरे हम उतरते हैं देखिए यहां पर यह बहुत संबल के जाने वाला होता है क्योंकि यह हाईवे के किनारे यहां पर दीरे-दीरे यहां पर चलने के लिए उतरने के लिए यह जा रही है पकड़ंडी तो हम यहां पर चल रहे हैं और आराम से चल ले हैं दिरे दिरे चल ले हैं अ मित्रों यह देखिए बहुत ही और यहाँ पर कौो सी खेती हो रही है Yeah तब हम आपको दिखा रहे हैं, तो यहां पर dekhiye, यह क्यारी बनी हुई है, यह बिंडी है, तो यहां पर देखिये यह बिंडी की केती हो रही थी और यह अभगश्त किया जा रहा है, फूरे केत में, तो ये भिंडी की पूरी फसल हो गई है अब यहां पर ये इसको काटा जा रहा है ये देखिए ये पूरा का पूरा ये भिंडी का पौधा हम दिखा रहे हैं आपको ये तो भिंडी की खेती अब इसमें क्या बोया जाएगा अब भिंडी को काट करके ये अलू यहां इसमें बोया जाएगा तो हम यहां पूरा दिखा रहे हैं और आगे चल करके आप देखिए कि किसान भाई क्या कर रहे हैं सब एक एक करके कि यह पूरा काटा जा रहा है उसके बाद इसकी जुताई होने के बाद फिर आलू की भुवाई होगी तो सिदे सिदे आप चल नहीं हैं और किसान से कुछ बाद चीत करेंगे तो पूरा उधर देखिए धान की पूरा तैयारी हो रही है धान भी कट गया है और यहां पर उधर आलू की भुवाई हो रही है तो इसी तर Michaels यहां पर भी आलू की भुवाई होगी मित्रों आप देख लीजिए कि ये भिंडी का खेत था भिंडी की यहां पर फसल थी और भिंडी की फसल अब पूरी हो चुकी है तो अब दूसरी फसल इसमें ली जाएगी वह आलू की फसल इसमें किसान भाई कह रहे हैं कि आलो की खेती अब की जाएगी तो यह पूरे खेट में यह इसी तरह से काटा जाता है यह भिंडी है अच्छा तो अब क्या इसके बाद हो गया यहां पर आलू तो अच्छा तो आलू की खेटी किते दिन में हो जाती है अच्छा उधर मार्च नौंबर से और उधर मार्च में उधर खुदने वाला हो जाएगा अच्छा तो यह एक एक करके यह पूरा काटा जाता है ना यह पूरी एक करके पूरी कटाई होगी पूरे खेत में तो यहां देख लिए यह पूरे खेत की यहां पर एक एक करके पूरा काटा जा रहा है और प्यास लगी होगी तो पानी भी लेके आ रहा है अपने पीने के ल तो यहाँ चारों तरफ का आमने नजारा आपको दिखाया किसान भाई यहाँ पर भिंडी की खेती कर रहे हैं उधर आलू की भी खेती हो रही है बुआई हो रही है तो उसी तरह से यहाँ पर भी आलू की बुआई होगी तो मित्रों आपको हमने दिखाया कि भिंडी की यह जब खत्म हो जाती तो किस तरह से काटा जाता है और इधर आप देखेंगे कि आलू की बुआई हो रही है यह देखिए हम आपको और पास में चलते है और दिखाते हैं कि आलू की बुआई कैसे हो रही है तो पूरा हम आपको यह देखिए आप उची-उची बिल्डिंग बनी हुई है और जो कि बहुत ही यहाँ पर सांती है और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर यह देखिए पेंड कित बड़ा सा लगा हुआ है और बीच यहां यह आलू की बुआई हो गई है यह देखिए आलू की बुआई इसमें हो गई है और उधर आलू की बुआई हो रही है तो आलू देखिए पूरा हम यहां पर खेती बाड़ी के बारे में आपको हम दिखा रहे हैं मित्रों और आलू की बुआई हो रही है आलू देखिए आप किस तरह से होता है देखिए मूड सर पर यह लाद करके लाएं बीज जो कटा हुआ हम दिखाते हैं वो उसी में डाल ले हैं और धीरे-धी केस में डालते हैं यह मसीन जो इससे पहले हमने दिखाया था वो दूसी तरह के थी और यह मसीन किसी और तरह की है यह देखिए यह आलू की भुआई हो रही है देखो एक एक करकेस में डाला जा रहा है और यह नाली बनाते हुए जा रहे हैं और यहां पर यह आलू जिसमें डाला जा रहा है एक एक करके और उसमें इसकी भुआई होती जा रही है था ऻरी में आर ढराली यह है जर्व सहीं कर रहें इससे की पानी एकर सचाई उसके बाद होगी उसमें आसानी रहे तो आपका खेत है और यह वहला आपकाँ खेत है यह जो इसमें आलू की बुआई हो गई अच्छ तो इसके पहले इसमें तह चाहिंट कर भूजा के बाद यह जो है इसमें आलू तो साल में कितनी फसल लेते हैं आप आलू खरुजा आलू खरुजा आलू खरुजा अच्छा तो इसमें हमने यह पूरा खेथ है और इस खेथ में पूरा आलू की खेती की जाती है उसके बाद खरवूजा की है इसमें खेती की जा रही है चारो तरफ का नजारा हमने दिखाया यहां पर बलवल यहां पर मिटी है और आलू की बहुत यहां पर खुटी होती है तो इस तरह से पूरा हमने यहां पर देखाया यहां पर बहुत सांती है और अच्छा लग रहा है चारों तरफ करना जा रहा हमने आपको दिखाया इसमें आलू की बुवाई जब करते हो तो कितनी कमाई हो जाती है इस आए हाँ चलते चलिए चलिए कम से कम अगर पूरे खेट में अलू बन जाए बजार मिल जाए हाँ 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 तो लंच्रम अरे बजार मिल जाए अंदनी हो सकती है धाई धाई लाग तो यह किसान भाई देखिये बता रहे हैं कि धाई तीन लाख की प्रॉफिट हो जाती है तो आलू की खेती आप लोग किसान भाई अगर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं तो अच्छी प्रॉफिट अगर लें तो तो आलू की वहाई आप करें जिस्से की अच्छी आंधनी हो हुआ है कम से कम बजार मिल जाए है कि दो हजार रुपिया ठावा सब्सक्राइब अच्छा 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 तो तीन भी घय मतलब एक बीघय में एक लाक रुपिया आपको बच जाएगी बड़े आसानी से किसान भाई बता रहे हैं तो अगर और अच्छी तरह से आप पैदावार बढ़ा करके करें तो आपकी और लिया अंदनी हो सकती है तो यहां पर यह आलू की खेती आप लोग करिए और यहां पर देखिए भिंडी भी है भिंडी की भी अच्छी यहां पर कमाई वाली खेती है और यह देखिए अब लास्ट हो रहा है इसकी कटाई हो जाने के बाद फिर इसमें आलू की बुआई होगी तो अच्छा लगा होगा, यह देखिए, मित्रों अच्छा लगे तो लाइक करिए, और किसान से प्यार करते हैं, किसानी से प्यार करते हैं, अगर सबजी आप खाते हैं तो इनको सपोर्ट करिए